आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो अब देखो यहाँ पर प्रश्न क्या है, अवकलों का प्रयोग कर निम्न का दशमलव के तीन स्थान तक सन्निकट मान ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पे ये क्या दिया हुआ है, बयासी की घात एक बटा चार, इसका सन्निकट मान ज्ञात करना है अवकलों का प्रयोग करके, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो दिया हुआ है ये क्या है, बयासी की घात एक बटा चार है। तो इसका सन्निकट मान अवकलों की मदद से ज्ञात करने के लिए यहाँ पे देखो y बराबर मानते हैं, देखो यहाँ पे बयासी घात एक बटा चार है तो यहाँ पे फलन मान लेते हैं x की घात एक बटा चार को, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो अगर x का मान जो है, अगर x का मान इक्यासी हो तो यहाँ से y का मान क्या आएगा, देखो y का मान जो है ये इक्यासी की घात क्या हो जाएगा, एक बटा चार हो जाएगा। और इक्यासी को क्या लिख सकते हैं, तीन की घात चार लिख सकते हैं। तो ये क्या बनेगा, तीन की घात चार की घात एक बटा चार। तो यहाँ पे घातें गुणा होंगी तो ये चार और ये चार यहाँ पे भाग हो जाएगा तो ये क्या आएगा, तीन आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब x बराबर इक्यासी है तो y बराबर क्या आएगा, तीन आएगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से अगर बात करें y प्लस डेल y की, तो ये बराबर होगा, देखो यहाँ पे x प्लस डेल x की घात एक बटे चार के, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर बात करें, अगर इसको यहाँ पे देखो x प्लस डेल x को अगर बयासी होना हो, जिसका अपने को मान ज्ञात करना है, यहाँ पे देखो बयासी घात एक बटा चार, तो यहाँ से x का मान क्या होना चाहिए, x का मान जो है ये इक्यासी होना चाहिए और डेल x का मान जो है ये क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए, ठीक है। तो अब इस स्थिति में देखो यहाँ पे y का मान जो है, जब x का मान इक्यासी होगा तो y का मान पता अपने को ये क्या होगा, तीन, तो डेल y का मान जो है ये ज्ञात करना अपने को, ठीक है। और डेल y पता अपने को, डेल y जो है ये बराबर होता है, देखो यहाँ पे डेल y बराबर होता है डेल x गुणा डी वाई बटा डी एक्स के, ठीक है। तो यहाँ से अगर बात करें देखो तो अब y बराबर क्या था अपने पास में, y बराबर था x की घात एक बटा चार था। तो यहाँ से अगर इसको अवकलित करेंगे x के सापेक्ष, देखो यहाँ पे एक सूत्र पता है अपने को, d बटा डी एक्स, d बटा डी एक्स x की घात अगर n हो तो यहाँ पे इसका अवकलन क्या होता है, n x की घात n माइनस एक होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसका प्रयोग करेंगे तो dy बटा डी एक्स जो है ये क्या बनेगा, देखो यहाँ पे एक बटा चार आगे आ जाएगा और x की घात जो है एक बटा चार माइनस एक होगा, तो ये क्या हो गया एक बटा चार और x की घात क्या हो गया माइनस का तीन बटा चार हो गया, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से बात करें अगर x बराबर क्या हो, यहाँ पे x बराबर इक्यासी हो तो यहाँ पे डेल y का मान क्या आएगा, देखो यहाँ पे देखो डेल y का मान जब x बराबर क्या हो यहाँ पे देखो इक्यासी हो तब ये क्या बनेगा, देखो डेल x लिखा हुआ है यहाँ पे, तो डेल x का मान क्या है, डेल x का मान जो है ये एक है, तो यहाँ पे एक और गुणा में देखो dy बटा डी एक्स, तो dy बटा डी एक्स ये आ गया निकल के, और x बराबर क्या करना है इक्यासी रखना है यहाँ पे, तो एक बटा चार और यहाँ पे इक्यासी की घात क्या हो जाएगी माइनस का तीन बटा चार, ये आ जाएगा।
ठीक है? तो अब देखो यहाँ से इक्यासी को क्या लिख सकते हैं फिर से? तीन की घात चार लिख सकते हैं। तो यहाँ पे तीन की घात चार और देखो यहाँ पे माइनस तीन बटा चार घात है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक बटा चार घात यहाँ पे और इसकी पूरे की घात माइनस तीन, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं इसको। फिर यहाँ पे क्या एक बटा चार गुणा में तो अब देखो यहाँ से ये तो क्या हो जाएगा, फिर से यहाँ पे भाग के ये तीन बन जाएगा, तीन की घात एक हो जाएगा और तीन की घात माइनस तीन बनेगी। तो यहाँ से इसको क्या लिख सकते हैं, एक बटा चार और तीन की घात तीन का मान क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे सत्ताईस हो जाएगा। तो यहाँ पे बटा में जब लिखेंगे इसको तो ये घात प्लस की होगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एक बटा सत्ताईस हो जाएगा। तो यहाँ से ये क्या आ गया, देखो अपने पास में एक बटा चार को गुणा करेंगे सत्ताईस से तो ये क्या आ जाएगा, एक सौ आठ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखो अपने पास में अब y प्लस डेल वाई जो है ये बराबर है, देखो देखो यहाँ से y प्लस डेल वाई जो है ये बराबर है x प्लस डेल एक्स की घात एक बटा चार की, और x का मान अगर क्या है यहाँ पे इक्यासी है और डेल एक्स का मान अगर एक है तो ये क्या लिखा हुआ है, बयासी की घात एक बटा चार लिखा हुआ है, यानी y प्लस डेल वाई का जो मान है ये बयासी की घात एक बटा चार के बराबर होगा। तो अब अगर इसका मान ज्ञात करना चाहे तो y का मान पता अपने को, y का मान कितना है, तीन है। अब देखो यहाँ से डेल वाई का मान निकाल लिया है और y का मान कितना है, तीन है, तो डेल वाई यहाँ पे क्या है, एक बटा एक सौ आठ, ठीक है। तो यहाँ से अगर इसको ज्ञात करना चाहें तो ये क्या हो जाएगा, तीन सौ चौबीस प्लस एक बटा एक सौ आठ आएगा, ठीक है। तो तीन सौ चौबीस और एक अगर यहाँ पे जोड़े इसमें तो ये क्या हो जाएगा, तीन सौ पच्चीस हो जाएगा। और तीन सौ पच्चीस को भाग करें एक सौ आठ से तो ये क्या आएगा अपने पास में, देखो यहाँ पे ये तीन सौ पच्चीस और बटा में क्या आएगा, एक सौ आठ आएगा। और ये क्या हो जाएगा यहाँ से, ये तीन दशमलव जीरो जीरो यहाँ पे नौ और दो आएगा, दशमलव के तीन स्थान तक इसको सन्निकटित करना है। तो यहाँ पे देखो ये दो है, तो जब ये अंक जो है ये चार या चार से छोटा हो तब यहाँ पे क्या करते हैं, इसको ऐसे हटा देते हैं, और पाँच या पाँच से बड़ा हो तब यहाँ पे इस अंक को हटाने के साथ ही इससे पहले वाले अंक को एक से बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो है तो इसको ऐसे हटा देंगे और ये इसको क्या लिख सकते हैं, देखो यहाँ पे तीन दशमलव जीरो जीरो नौ लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा इसका सन्निकटन मान बयासी घात एक बटा चार का, ठीक है। तो ये हो जाएगा उत्तर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।